नमस्कार दोस्तों, welcome to Roshan Ki Class YouTube channel. Friends, आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे गणित विषय की पाठ्य योजना। तो पूरी वीडियो देखिएगा, बस इतना ही रिक्वेस्ट है। और वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को लाभ मिलता है, हेल्प मिलती है आप लोगों की इस वीडियो के माध्यम से, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। और डेली बेसिस पे ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखिए, जिससे मैं आप लोगों के लिए फ्री में जो भी कंटेंट यहाँ पे अपलोड करता हूँ उसकी नोटिफिकेशन बिल्कुल फ्री आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। तो अब देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपको पता है जिस पेज पे आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं, पहला पेज जहाँ पे जहाँ से आप शुरुआत करते हैं उस पर आपको इस तरीके से नंबरिंग करनी होती है। दैनिक पाठ्य योजना अगर आपके कॉलेज में कहें लिखने के लिए तो दैनिक पाठ्य योजना लिखिएगा, पाठ्य योजना कहें तो पाठ्य योजना लिखिएगा, नंबरिंग करनी है कि कौन से नंबर की पाठ्य योजना है। नेक्स्ट आपको विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे। फिर उसके बाद दिनांक लिखनी है, जिससे ये पता चलता है कि आपने किस डेट में कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई है। विषय गणित का है, कालांश यहाँ पे चौथा है, यानी चौथे पीरियड में जाएंगे इस चैप्टर को पढ़ाने। कक्षा है हमारी आठवीं, समय अवधि है पैंतालीस मिनट का, और हमारा जो आज का प्रकरण है वो है बहुभुज। ठीक है, काफ़ी आसान टॉपिक है, अच्छे से आप पढ़ा सकते हैं, कक्षा आठ के बच्चों को अच्छे से समझ में भी आएगा। अब आता है अगला हेडिंग हमारा सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य हेडिंग के अंतर्गत आपको अपने विषय के अनुसार आपका जो विषय है उसको पढ़ाने के बाद बच्चों को क्या-क्या सिखाना है, वो क्या-क्या सीखेंगे ये विषय पढ़ने के बाद, उसके बारे में आपको सामान्य उद्देश्य में कम से कम चार से पाँच पॉइंट लिखना होता है। तो देखिए यहाँ पे पहला पॉइंट लिखा गया, छात्रों में गणित के प्रति व्यवहारिक योग्यता का ज्ञान कराना। दूसरा पॉइंट है छात्रों में गणित के प्रति रुचि उत्पन्न करना। थर्ड पॉइंट है छात्रों में तर्क शक्ति एवं विचार शक्ति का विकास करना। चौथा पॉइंट है छात्रों को छात्रों का मानसिक विकास करना। और पांचवा पॉइंट है छात्रों में गणित के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण का विकास करना। सकारात्मक दृष्टिकोण का मतलब होता है बच्चों में काफ़ी भ्रांतियाँ होती हैं कि गणित काफ़ी कठिन सब्जेक्ट है, तो ये इसको दूर करना। उसके बाद आता है आपका अगला हेडिंग यहाँ पे विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य का मतलब होता है आपका जो टॉपिक है, जैसे हमारा आज का टॉपिक क्या है, बहुभुज। तो बहुभुज पढ़ाने के बाद बच्चे क्या-क्या सीखेंगे उसके बारे में विशिष्ट उद्देश्य में आपको पॉइंट वाइज लिखना होता है। और यहाँ पे एक साइड आपको शिक्षण उद्देश्य लिखना है या फिर विशिष्ट उद्देश्य लिखना है या फिर शिक्षण उद्देश्य, सेम चीज़ है। और दूसरी तरफ अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन लिखना है, यानी कि आपकी क्या अपेक्षा है कि बच्चों में क्या परिवर्तन आएगा उनके व्यवहार में। तो यहाँ पे देखिए पहली पहला हेडिंग है ज्ञान, इसको ही ज्ञानात्मक भी कहते हैं। इसमें देखिए लिखा गया पहला पॉइंट, छात्र बहुभुज के बारे में प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र बहुभुज के पुनः पहचान, छात्र बहुभुज को पुनः पहचान सकेंगे। थर्ड पॉइंट है छात्र बहुभुज का प्रत्याभिज्ञान कर सकेंगे। अगली हेडिंग यहाँ पे है अवबोध। अवबोध में देखिए लिखा गया छात्र बहुभुज की व्याख्या कर सकेंगे। सेकंड पॉइंट है छात्र बहुभुज में अंतर कर सकेंगे। थर्ड पॉइंट है छात्र बहुभुज का वर्गीकरण कर सकेंगे। थर्ड पॉइंट है ज्ञानोपयोग। ज्ञानोपयोग में देखिए लिखा गया छात्र बहुभुज से संबंधित ज्ञान का दैनिक जीवन में उपयोग कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र बहुभुज से संबंधित ज्ञान से अन्य लोगों को अवगत करा सकेंगे। और तीसरा पॉइंट है छात्र बहुभुज के बारे में उच्च कक्षाओं में विस्तारपूर्वक अध्ययन कर सकेंगे।
उसके बाद है अगला हेडिंग कौशल। कौशल में है लिखा गया छात्र बहुभुज से संबंधित चार्ट बना सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र बहुभुज से संबंधित मॉडल बना सकेंगे। थर्ड पॉइंट है छात्र बहुभुज से संबंधित गतिविधियों को कुशलता से सीख सकेंगे। अब यहाँ पे आपको शिकायत हो सकती है कि कुछ चीज़ें यहाँ पे सही से दिख नहीं रही हैं, मान लीजिए, तो यहाँ पे इसलिए मैं बता रहा हूँ आप लोगों को ये चीज़ कि ये lesson plan की पीडीएफ कोई बच्चा मुझे भेजता है आप लोगों की हेल्प के लिए, तो उसको मैं ये नहीं कह सकता कि क्लियर नहीं दिख रही है। मैं यहाँ पे एक एक चीज़ आपको पढ़ के बताता हूँ, तो ये शिकायत मत करिएगा, क्योंकि ये वीडियो का माध्यम यही है कि आप लोगों की हेल्प हो सके। मुझे पर्सनली जो दिक्कत आई थी lesson plan बनाते समय, वो मैंने उसी समय सोच लिया था कि आगे आने वाले बच्चों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए मैं कभी भी ये प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा। इसलिए हेल्प करने के माध्यम से मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाता हूँ, जिससे आप सभी को lesson plan बनाने में कोई दिक्कत ना हो। यहाँ पे मैं अच्छे से कोशिश करता हूँ एक्सप्लेन भी कर सकूँ एक एक चीज़ आपको। तो बस ये समझिएगा, शिकायत मत करिएगा। और शिकायत करना हो तो भाई कमेंट बॉक्स में बताइएगा, सलाह दीजिएगा कि मैं और क्या सुधार कर सकता हूँ। सलाह देंगे तो आने वाले वीडियोज़ में वो सुधार आपको देखने को मिलेगा। अगली हेडिंग है, देखिए यहाँ पे पांचवी हेडिंग <clears throat> सॉरी, अभिरुचि। इसमें देखिए लिखा गया है छात्र बहुभुज से संबंधित ज्ञान प्राप्त करने में रुचि ले सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र बहुभुज से संबंधित ज्ञान यहाँ पे पत्र पत्रिकाओं को पढ़ने में रुचि ले सकेंगे। थर्ड पॉइंट है छात्र बहुभुज से संबंधित चित्रों का संकलन करने में रुचि प्रदर्शित कर सकेंगे। और लास्ट में छठवां पॉइंट है, छठवां हेडिंग अभिवृत्ति। इसमें देखिए लिखा गया छात्रों में बहुभुज से संबंधित वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न हो सकेगा। दूसरा पॉइंट है छात्रों में बहुभुज से संबंधित अध्ययन के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण उत्पन्न हो सकेगा, सकारात्मक दृष्टिकोण उत्पन्न हो सकेगा। देखिए यहाँ पे दिक्कत हुई मुझे पढ़ने में भी, आपको भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पे याद रखिएगा सकारात्मक है ये। राम में यहाँ पे देखिए इस तरीके से लिख दिया, इसलिए दिक्कत हो रही है। सकारात्मक दृष्टिकोण उत्पन्न हो सकेगा, इसको ध्यान से देख लीजिएगा। आशा करता हूँ आपको सब समझ में आ गया होगा। अब अगली हेडिंग है शिक्षण सहायक सामग्री। शिक्षण सहायक सामग्री में कुछ सामग्रियाँ होती हैं सामान्य सामग्री, कुछ सामग्रियाँ होती हैं विशिष्ट सामग्री। तो सामान्य सामग्री में आपका चौक, डस्टर, लपेट, श्यामपट्ट, ये सारी चीज़ें आती हैं संकेतक। विशिष्ट सामग्री में आप अगर कोई चार्ट चार्ट मॉडल बना के ले गए तो वो विशिष्ट सामग्री में हो सकता है। नेक्स्ट हेडिंग है पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में देखिए लिखा गया छात्र बहुभुज से संबंधित सामान्य जानकारी रखते हैं या फिर पूर्व ज्ञान रखते हैं, ये लिख लीजिएगा। अब आता है lesson plan का सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न को तीन कॉलम में डिवाइड करना है, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। यहाँ लड़की हैं तो छात्राध्यापिका क्रिया हो जाएगा, लड़के हैं तो छात्राध्यापक क्रिया हो जाएगा। इसमें कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। प्रश्नों के क्रम में क्रमबद्धता होनी चाहिए, यानी पहले प्रश्न का उत्तर आएगा जो उसे दूसरा प्रश्न बनेगा, दूसरे प्रश्न का जो उत्तर आएगा उसे तीसरा प्रश्न बनेगा। इस तरीके से जेड फॉर्म में आपका देखिए, जैसे जेड फॉर्म इसको इसलिए कहते हैं कि पहले प्रश्न का उत्तर उसे दूसरा प्रश्न, दूसरे प्रश्न का उत्तर, तो यहाँ पे देखिए जेड बन रहा है, तो जेड फॉर्म भी इसको कहते हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पे छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका पहला प्रश्न पूछेंगी, तली कोण की मानक इकाई क्या है, तो बच्चे बोलेंगे रेडियन। दूसरा प्रश्न है समकोण में कोण कितने डिग्री का होता है, तो बच्चे बोलेंगे नब्बे डिग्री का। जिस त्रिभुज का कोण एक कोण नब्बे अंश का होता है उसे क्या कहते हैं, तो बच्चे बोलेंगे समकोण।
चौथा क्वेश्चन है, त्रिभुज में कितनी भुजाएं होती है? तो बच्चे बोलेंगे तीन। तीन या तीन से अधिक भुजाओं से घिरी आकृति को क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे बहुभुज। यहाँ पे आपका प्रकरण निकल गया। जैसे प्रकरण निकल गया आप यहीं पे छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर समस्यात्मक प्रश्न बनाना है आपके कॉलेज में कहते हैं तो एक क्वेश्चन और पूछ लीजिए, क्योंकि पाँच से छः प्रश्न तो आप पूछ सकते हैं। अगर पाँचवें पे ही रोकना तो पाँचवें पे भी रोक लीजिए, सही है वहाँ तक भी। तो छठवां क्वेश्चन देखिए, बहुभुज के बारे में आप क्या जानते हैं विस्तारपूर्वक बताइए। समस्यात्मक प्रश्न होगा, जैसे समस्यात्मक प्रश्न होगा आप अपना उद्देश्य कथन बोलिए। उद्देश्य कथन में देखिए लिखा गया है, छात्रों आज हम बहुभुज के बारे में विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे। अब बच्चों को पता चल गया कि वो क्या पढ़ने वाले हैं, तो अगली हेडिंग आप डाल सकते हैं यहाँ पे प्रस्तुतिकरण, यानी कि प्रेजेंटेशन, उस चैप्टर को आप प्रेजेंट कर सकते हैं। उसको, उसके लिए यहाँ पे आपको टोटल पाँच कॉलम बनाना है। थोड़ा जूम मैं कर दूंगा अभी, रुके रहिएगा। शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रिया या फिर छात्राध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया, श्यामपट्ट सार और सहायक सामग्री। ठीक है, अब मैं थोड़ा जूम कर रहा हूँ जिससे आपको देखने में दिक्कत ना हो। पहला शिक्षण बिंदु में पॉइंट है बहुभुज। बहुभुज के बारे में विकासात्मक प्रश्न बच्चों से पूछेंगे। तीन भुजाओं से घिरी आकृति को क्या कहते हैं? बच्चे बोलेंगे त्रिभुज। दूसरा प्रश्न, त्रिभुज से के तीनों कोणों का योग कितना होता है? तो बच्चे बोलेंगे 180 डिग्री। तीसरा क्वेश्चन, 180 डिग्री के कोण को क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे सरल कोण। उसके बाद यहाँ पे आप बच्चों को छात्र यहाँ पे उसका स्पष्टीकरण देंगे, कथन अपना बोलेंगे, बहुभुज के बारे में बताएंगे। बहुभुज एक समतल सतह पर बनी ज्यामितीय आकृति आकृतियों का सामान्य यहाँ पे भाग है। बहुभुज कई सरल रेखाओं से बंद होता है। इस सरल रेखाओं को बहुभुज की भुजा कहते हैं। जहाँ दो भुजाएं मिलती हैं वह कोण कहलाता है। आमतौर पर दो सरल रेखाओं के मिलने से कोण बनता है, लेकिन इसका मान 180 डिग्री नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसा होने पर एक सरल कोण बन जाएगा। ठीक है, अगर कोई 180 डिग्री मतलब क्या हुआ, एक लाइन ये है और दूसरी लाइन इसी पे गई, तो यहाँ पे 180 डिग्री कोण बनता है। तो जब ये होगा तो यहाँ पे बहुभुज नहीं बन पाएगा ना, कहीं जाके मिलेगा ही नहीं, क्लोज नहीं होगा वो। उदाहरण के लिए यहाँ पे बहुभुज के लिए बताया गया त्रिभुज, चतुर्भुज, पंचभुज, षष्ठभुज आदि। छात्र वाले कॉलम में लिखा गया है, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। श्यामपट्ट सार में लिखा गया है, दो या दो से अधिक भुजाओं से घिरी बंद आकृति को बहुभुज कहते हैं। बंद आकृति होनी चाहिए। और यहाँ पे देखिए इसके बारे में यहाँ पे बताया भी गया है, विभिन्न प्रकार के बहुभुज, त्रिभुज, चतुर्भुज, पंचभुज, षटभुज। उसके बाद देखेंगे अब अगला शिक्षण बिंदु आया है सम विषम बहुभुज। विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे बच्चों से फिर से, आयत में कितनी भुजाएं होती हैं? तो बच्चे बोलेंगे चार। चार भुजाओं से घिरी आकृति को क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे चतुर्भुज। तीसरा प्रश्न है चतुर्भुज, चतुर्भुज के दो उदाहरण बताइए, तो बच्चे बोलेंगे आयत और वर्ग। उसके बाद फिर से यहाँ पे कथन बोलेंगे अपना, छात्राध्यापक कथन, सम बहुभुज। यदि किसी बहुभुज की सभी भुजाओं एवं कोण बराबर हों तो वह बहुभुज समबहुभुज कहलाता है, जैसे समद्विबाहु त्रिभुज, वर्ग, समपंचभुज आदि। छात्र वाले कॉलम में लिखा गया है, सभी छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। समबहुभुज के उदाहरण है समबहु, समबाहु त्रिभुज, वर्ग, समपंचभुज आदि। विषमबाहु के उदाहरण क्या है? विषमबाहु त्रिभुज, आयत आदि। <clears throat> ये हो गया आपका समबाहु समबहुभुज, ये हो गया विषम बहुभुज। देखेंगे इसमें सभी भुजाएं बराबर हैं, इसमें भी सभी भुजाएं बराबर हैं, लेकिन इसमें ये और ये भुजा बराबर है, और ये वाली और ये वाली भुजा बराबर है। इसमें पंचभुज में क्या है, ये वाली भुजा इसके बराबर है, ये वाली भुजा इसके बराबर है, और ये वाली भुजा जो है वो इसके बराबर है। तो यहाँ पे जब भुजाएं अलग अलग हों तो उसको विषम बहुभुज कहते हैं, और जब भुजाएं सेम साइज की हों उसको सम बहुभुज कहते हैं। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे विषम बहुभुज के बारे में बताया गया है, यदि किसी भी भुज बहुभुज की कोई भी भुजा बराबर नहीं हो तो वह बहु बहुभुज विषम बहुभुज कहलाता है, जैसे विषमबाहु, त्रिभुज और आयत। अब इसके बाद तीसरा यहाँ पे शिक्षण बिंदु है उत्तल अवतल बहुभुज। विकासात्मक प्रश्न है। पहला, नब्बे डिग्री से अधिक के कोण को क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे अधिक कोण। दूसरा प्रश्न है, अधिक कोण में अधिकतम मान कितना होना चाहिए, हो सकता है, तो बच्चे बोलेंगे एक सौ अस्सी डिग्री। तीसरा प्रश्न है, एक सौ अस्सी डिग्री से बड़ा कोण क्या कहलाता है? तो बच्चे बोलेंगे बृहत कोण। अब यहाँ पे छात्राध्यापक कथन फिर से बोलेंगे आप, उत्तल बहुभुज। यदि किसी बहुभुज का प्रत्येक कोण 180 डिग्री से छोटा होता है तो उसे उत्तल बहुभुज का बहुभुज कहते हैं। उत्तल बहुभुज से के सभी विकर्ण यहाँ पे उभयांतर यानी अंदर की ओर स्थित होते हैं। अवतल बहुभुज क्या है? यदि किसी बहुभुज का कम से कम एक कोण 180 डिग्री से अधिक हो तो उसे अवतल बहुभुज कहते हैं। अवतल बहुभुज में सभी विकर्ण अभ्यंतर स्थित नहीं होते, यानी कि कुछ विकर्ण बहुभुज के बहिर्भाग में भी स्थित होते हैं, यानी बाहर के भाग में भी स्थित होते हैं। छात्र वाले कॉलम में लिखा गया, सभी विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे। और यहाँ पे उत्तल बहुभुज का प्रत्येक कोण 180 डिग्री से छोटा होना चाहिए, जबकि अवतल बहुभुज का कम से कम एक कोण 180 डिग्री से बड़ा होना चाहिए। उत्तल बहुभुज के बारे में दिखाया गया है यहाँ पे और अवतल बहुभुज के बारे में दिखाया गया है। इसका देखिए एक विकर्ण यहाँ पे यहाँ पे है, एक विकर्ण यहाँ पे है, जो अभी मैंने बताया। और इसके जो है उत्तल के सभी विकर्ण अंदर की ओर ही हैं, देख लीजिए आप, ठीक। अब इसके बाद आता है आपका अगली हेडिंग, थोड़ा सा देख लीजिए ध्यान से, मैं थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ। पुनरावृत्ति प्रश्न, पुनरावृत्ति प्रश्न देखिए यहाँ पे लिखा गया है, बहुभुज में पहला प्रश्न है, बहुभुज में कम से कम कितने भुजाएं होती हैं? तो बच्चे बोलेंगे कम से कम दो भुजाएं, ठीक है, दो से ज़्यादा हो सकती हैं। दूसरा यहाँ पे है, किसी एक बहुभुज का उदाहरण दीजिए। तीसरा प्रश्न है, समबहुभुज में सभी कोण कैसे होते हैं? चौथा प्रश्न है, समबहुभुज का एक उदाहरण दीजिए। अगर कोई चीज़ मैं यहाँ पे गलत बोल दूँ बाई मिस्टेक तो उसको इग्नोर करिएगा, हो सकता है जल्दी जल्दी पढ़ने में मेरे मुंह से कुछ दूसरा निकल जाए तो उसको इग्नोर करिएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तल बहुभुज के बारे के सभी विकर्ण होते हैं। अगला क्वेश्चन है, अवतल बहुभुज का, यहाँ से देखिएगा, यहाँ पे है क्वेश्चन, अवतल बहुभुज का कम से कम एक कोण कितनी डिग्री का होना चाहिए? तो आपको पता है एक कोण कम से कम अवतल का एक सौ अस्सी डिग्री से ज़्यादा होना चाहिए। मूल्यांकन प्रश्न है, पहला प्रश्न है, बहुभुज का उदाहरण दीजिए, त्रिभुज, आयत, चतुर्भुज या फिर सभी।
दूसरा प्रश्न है, उत्तल बहुभुज के सभी विकर्ण स्थित होते हैं कहाँ, अंदर, बाहर या फिर एक भी दोनों। तीसरा प्रश्न है, अवतल बहुभुज में कम से कम एक कोण डैश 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 होना चाहिए, फिल इन द ब्लैंक्स है नब्बे डिग्री या फिर एक सौ अस्सी डिग्री आपको बताना है, तो आपको पता है एक सौ अस्सी डिग्री से ज़्यादा होना चाहिए। चौथा प्रश्न है, सम बहुभुज की सभी भुजाएं डैश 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 होती हैं, सम बहुभुज में सभी समान होती हैं तो समान हो जाएगा। विषम बहुभुज किसे कहते हैं, और लास्ट में छठवां क्वेश्चन है उत्तल बहुभुज किसे कहते हैं। और लास्ट में आता है गृह कार्य। गृह कार्य बच्चों को घर से करके लाने के लिए होमवर्क दिया जाता है, जिससे आपके द्वारा पढ़ाई गई चीज़ों को बच्चे घर पर जाएँ और रिवाइज करें, उनको अच्छे से तैयार हो जाए। तो यहाँ पे देखिए गृह कार्य दिया गया है, बहुभुज किसे कहते हैं, सम तथा विषम बहुभुज को चित्र द्वारा समझाइए। लास्ट में पर्यवेक्षक टिप्पणी, यहाँ पे पर्यवेक्षक टिप्पणी अपना देगा, आपके द्वारा किए गए पाठ्य योजना में किए गए चीज़ों को बताएगा कि आपने क्या अच्छा किया है, कि कहाँ पे सुधार करने की जरूरत है, कहाँ पे कमियाँ, सारी चीज़ें बताएगा। तो दोस्तों ये था आज का lesson plan. अगर आप लोगों को आज का lesson plan पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा। इस वीडियो की पीडीएफ आपको Roshan Ki Class Telegram channel पे मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डेली बेसिस पे देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखिए, जिससे मैं आप लोगों की हेल्प के लिए जो भी वीडियो यहाँ पे अपलोड करता हूँ उसकी नोटिफिकेशन बिल्कुल फ्री आप तक पहुँचती रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।